हेलो बच्चा party, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आप लोगों से जून 2023 सिलेबस के अंदर भी जो भी बच्चे हैं, जो भी प्रत्येक बच्चे हैं यहाँ पर, एक सेकेंड एक सेकेंड, आपकी डेट्स यहाँ पर विजिबल नहीं, yes now it is visible, okay. तो जून 2023 के अंदर, जून 2023 के अंदर जो भी बच्चे हैं जो कि 2022 सिलेबस या फिर 2016 सिलेबस के अंदर अपना एग्जाम देना चाह रहे हैं और उन लोगों की इच्छा या तो हम एग्जाम क्लियर कर ले या तो हम ऑल इंडिया रैंक ले आए, दोनों में से कोई भी इच्छा है आप लोगों की तो मैं आपको बता दूं ये आपकी स्ट्रैटेजी होने वाली है। ऑल इंडिया रैंक की स्ट्रैटेजी है, मोर और लेस आप लोगों को बता देना चाहता हूं। तो टोटल फर्स्ट ऑफ ऑल फटाफट से एक बार इंट्रोडक्टरी चीजें आप लोगों को बता देता हूं। एक बात ये होती है, एग्जाम के अंदर आपकी प्रॉपर स्ट्रैटेजी फॉलो होनी चाहिए। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि देखो अगर हम लोग कोई गलत स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहे होंगे ना तो वो हमको अभी पता नहीं चलेगा, वो हमको पता चलेगा आज से चार से पांच महीने के बाद। और चार से पांच महीने के बाद जब हम लोग को पता चलेगा कि हमारी स्ट्रैटेजी में डिफेक्ट था तो it's not going to be the time to correct our strategy. तब जो चीजें बर्बाद होनी थी वो हो चुकी थी और अब कोई करेक्शन नहीं हो सकता। अब तो इस टाइम में मिल रहे हैं, क्लियर हो गया तो बिंगो, वरना टिंगो, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम में छह महीने के बाद। तो इसलिए आपकी स्ट्रैटेजी हमेशा सही सटीक और तरीके की होनी चाहिए। जो भी चीजें यहाँ पर आ, वो आप लोगों को एकदम अच्छे से अगर फॉलो करोगे तो 250 दिन यानी कि 250 डेज का मैंने यहाँ पर आप लोगों का बजट बना के दिया है। चाहोगे तो 200 दिन में भी खत्म कर सकते हो, 220 दिन में टू बी मोर एक्यूरेट, ठीक है। थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 में, और syllabus is going to be wind up with a single short revision. एक रिवीजन भी हो चुका होगा, मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप लोग एक रिवीजन करके अपना पूरा सिलेबस कंप्लीट कर चुके होंगे यहाँ पर। तो ये आपकी स्ट्रैटेजी इतनी इफेक्टिव होने वाली है। उसके बाद दो रिवीजन और करोगे, क्योंकि मेरा ऐसा मानना है कि जिस भी बच्चे को ऑल इंडिया रैंक लानी है ना, उसको first of all regular syllabus complete करने के साथ में दो से तीन बार रिवीजन करके चार पांच मॉक टेस्ट देके अगर एग्जाम में बैठ रहा है तो कोई भी पावर आपको रोक नहीं सकती ऑल इंडिया रैंक लाने के लिए। कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि ऑल इंडिया रैंक लाने की भगवान का स्पेशल आशीर्वाद की आवश्यकता होती है, मेरा ऐसा मानना नहीं है। तुम एक एवरेज बच्चे भी हो तो भी तुम मेहनत करके ऑल इंडिया रैंक ला सकते हो। What we need is consistency, that's it. Consistency, hard work is important in this course, ठीक है। तो फटाफट से आपको बता देता हूं, यहाँ पर जो मैंने सब्जेक्ट के बाइफर्केशन किए हैं उसमें न्यू सिलेबस वाले सब्जेक्ट्स को भी मैंने इंक्लूड किया है और ओल्ड सिलेबस वाले बच्चों को न्यू सिलेबस के अंदर का सिर्फ एक ही सब्जेक्ट जो एप्लीकेबल नहीं है, that is business data analysis, ये आपको इग्नोर करना है इस Excel sheet में। जब आप ये Excel sheet डाउनलोड करोगे तो इसको डिलीट कर देना, ठीक है। तो financial accounting group one, cost accounting group one, direct tax plus IDT in case of new syllabus group one, और direct tax group one, IDT in group two old syllabus वाले बच्चों का। ये तो तुम लोगों को ऐसा पता ही होगा, बताने की जरूरत नहीं। Business laws and ethics group one में है, ओएमएसएम ग्रुप टू में, corporate account and audit group two में है, FM and costing cost FM old syllabus में ग्रुप टू में एक सब्जेक्ट है, तुम्हारे केस में एफएम और business data analysis new syllabus वाले बच्चों, एफएम और बिजनेस डेटा एनालिसिस एक सब्जेक्ट है और मैनेजमेंट अकाउंटिंग एक अलग सब्जेक्ट है, ठीक है।
यहाँ पर आप लोगों को दिख रहे हैं नंबर ऑफ डेज जो मैंने अलॉट किए। नंबर ऑफ डेज भैया किस बेसिस पे डिसाइड किए हो? बेटा अपर एंड में लेके रखा हूं। जैसे मान लो तुमको अकाउंट्स अगर खत्म करने के लिए चाहिए 80 डेज, मैंने तुमको 100 देके रखे हैं। डीटी कंप्लीट करने के लिए 90 डेज चाहिए, मैंने 100 देके रखे। एथिक्स कंप्लीट करने के लिए 10 दिन चाहिए, मैंने 15 देके रखे। ओएमएसएम कंप्लीट करने के लिए 40 दिन चाहिए, मैंने 50 देके रखे। कंपनी अकाउंट्स के लिए आपको 40 दिन चाहिए, मैंने ज्यादा देके रखे, 50 60 देके, 50 अराउंड देके रखे। तो मैंने ज्यादा ज्यादा दिन देके रखे क्योंकि मैं ये मान के चल रहा हूँ कि बीच में त्योहार आएंगे, फेस्टिवल आएंगे, कभी तबीयत खराब हो जाती है, कभी फैमिली में कुछ इशू हो जाता है, कोई भी ऐसी परिस्थिति आ जाती है जिस समय हम अगर पढ़ाई नहीं कर पाते हैं कुछ दिनों के लिए, तो उस चीज का हमको प्रोविजन बना के चलना चाहिए शुरू से, ताकि हम लोग माइंड में थोड़ा सा रिलैक्स रहे वहां पर। पहली बात। दूसरी बात, मैंने आपका टोटल टाइम टेबल बनाया 8 घंटों का, जिसमें 2 घंटे आपको कॉस्ट अकाउंटिंग, 2 घंटे आपको डायरेक्ट टैक्स, दो, 2 घंटे आपको बिजनेस लॉस पढ़ना है, और अकॉर्डिंगली इसी के अकॉर्डिंग आपके आगे सब्जेक्ट्स ऐड होते जाएंगे। प्रिपरेशन के किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में आपके 2 प्रैक्टिकल और एक थ्योरी सब्जेक्ट चल रहे होंगे। मैंने इस प्रकार से आपका सिलेबस यहाँ पर डिजाइन किया हुआ है, ठीक है। यस, तो आपको जब भी सिलेबस देखना है आपको दिखेगा कॉस्ट अकाउंटिंग एक आपका न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है, डायरेक्ट टैक्स आपका न्यूमेरिकल प्लस थ्योरी, थोड़ा थोड़ा न्यूमेरिकल थोड़ा थोड़ा थ्योरी सब्जेक्ट है, और बिजनेस लॉ पूरा थ्योरी सब्जेक्ट है। तो किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में आपको ये देखने को मिलेगा कि आपके 3 सब्जेक्ट एट ए टाइम चल रहे होंगे, जो कि मैं मान बोल रहा हूँ two plus two plus two plus two, ये आपका स्लॉट्स बनेगा। दो दो घंटे के स्लॉट बनेंगे, बीच में आधा आधे घंटे का पंद्रह पंद्रह मिनट का गैप आप ले सकते हो। तो भैया ये 3 सब्जेक्ट तो चल रहे हैं, तो ठीक है, 6 घंटा समझ में आ गया। अगर आप लेक्चर की स्पीड बढ़ा के देखते हो, अगर रिकॉर्डेड लेक्चर परचेस किया और अगर आप स्पीड बढ़ा के देखते हो, तब तो आप 6 घंटे के लेक्चर 5 घंटे में भी कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। तो भैया ये लास्ट जो आर है वो किस चीज के लिए, वो है बेटा आपके रिवीजन के लिए। किस चीज के लिए बेटा, एक सेकेंड, वो है आपके रिवीजन के लिए। मतलब भैया क्या हमें रोज डेली 2 घंटा रिवीजन करना है? यस बेटा जी, आपको डेली करना है 2 घंटा रिवीजन अपना। आ रही है क्या बात समझ में? यस भैया। तो ये रिवीजन भैया कैसे करते हैं हम लोग? अब जैसे मैं तुम लोगों को एक बार सिखा रहा हूँ यहाँ पर, जैसे मान लो कॉस्ट अकाउंटिंग है, तो इसके अंदर आपका एक चैप्टर आपने पढ़ लिया, लेट्स से कॉस्ट शीट का पार्ट 1 यहाँ पर आपने पढ़ लिया, लेट्स से कॉस्ट शीट का पार्ट 2 यहाँ पर आपने पढ़ लिया, जैसे कि कॉस्ट शीट का पार्ट 3, ऐसे करके डायरेक्ट टैक्स में आपने इंट्रोडक्शन पढ़ लिया, और लॉ के अंदर भी आपने पार्लियामेंट का, अ, स्ट्रक्चर जो है, P structure, that is parliament का स्ट्रक्चर, कि कैसे इंडिया में लॉ पास होता है, क्यों लॉ बनाया जाता है, कैसे लॉ बनाया जाता है, वाई वी नीड लॉ, ये सब बेसिक चीजें जो टीचर्स पढ़ाते हैं बेसिक्स के क्लास में, वो आपने पढ़ लिया। तो आपके पास टॉपिक्स के नाम रहेंगे, Excel sheet आपको एडिट करना है इसी प्रकार से आपके पास टॉपिक्स के नाम रहेंगे, उन टॉपिक्स को आपको ऐसे ऐसे लिख लेना है। जब आप रिवीजन करने बैठोगे तो आपको पता रहेगा कि आपने कौन सा टॉपिक पढ़ा है ऑन द प्रीवियस डे, तो आप उस टॉपिक को in the next day revise करोगे। दैट सिंपली मींस 21 अगस्त को जिस दिन से आपकी प्रिपरेशन में मान के चल रहा हूँ स्टार्ट हो रही है, जिन बच्चों की स्टार्ट हो गई है वो एडिट कर लेना, यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग डेट डाल लेना, ठीक है।
पर जिन लोगों की नहीं स्टार्ट हुई है मान के चल रहा हूँ 21 अगस्त से हार्ट टू हार्ट स्टार्ट कर देंगे, अब तो मॉड्यूल भी आ चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से पढ़ना है। इसमें भी आपको एक और चीज स्पेसिफाई कर दूं, जो भी आपका प्योर थ्योरी सब्जेक्ट है उसको आप अपने दिन के फर्स्ट हाफ में रखोगे। अगर आपका सुबह सुबह कॉलेज होता है तो उससे वापस आने के बाद, अगर नहीं रहता है तो सुबह फर्स्ट हाफ 2 घंटे में लॉ निपटा देना आपको। फिर उसके बाद अराउंड <clears throat> उसके बाद आपको डीटी रखना है किसी भी मिडिल टाइम में, और रात के टाइम में आप कॉस्ट अकाउंटिंग करोगे। This is the only reason why guys मैंने 9 बजे से 11 बजे तक अपनी कॉस्टिंग की लाइव क्लास रखी है, ठीक है। 9 पी एम से 11 P M, this is the reason why I put the live class at 9 PM to 11 PM. Uh, why? Because मेरे को पता है कॉस्ट अकाउंटिंग जो है आपका वो प्योर आपका न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है, प्योर न्यूमेरिकल सब्जेक्ट। तो उस टाइम पे आपको नींद वींद कुछ नहीं आएगी, आपको अपना ब्रेन एक्टिव रखना पड़ेगा, आपको सॉल्विंग करना पड़ेगा, आपको लिखाई कार्यक्रम करना पड़ेगा, दिमाग चलाना पड़ेगा, कैलकुलेटर चलाना पड़ेगा, तो नींद वींद नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप इस चीजों को लेके चलो ताकि हमारी बॉडी चीजों को अडॉप्ट कर पाए और अकॉर्डिंगली पढ़ाई कर पाए। अगर आप मैं आप लोगों को दिखाऊं तो ऐसे ऊपर ऊपर से एक बार सारा चीज दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर देखो कॉस्ट अकाउंटिंग जैसे ही कंप्लीट हो रहा है आपका यहाँ पर फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टार्ट हो रहा है। एट द सेम टाइम यहाँ पर आपका एफ एम आई थिंक तो नहीं, ऑडिट, ऑडिट यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है। जैसे ही आपका डीटी और कॉस्टिंग खत्म हुआ, देखो फाइनेंशियल अकाउंटिंग और ऑडिट चालू हो रहा है। बट जब आपका लॉ और एथिक्स खत्म होगा तो यहाँ पर आपका ये देखो, यहाँ पर आपका मैनेजमेंट अकाउंटिंग स्टार्ट हो जाएगा। Management accounting is a numerical subject. तो आप देखोगे किसी भी पॉइंट में मैंने आपका 3 सब्जेक्ट से कम रखा ही नहीं है, हर, हर पॉइंट पे आपके 3 सब्जेक्ट चल रहे होंगे। देखो जैसे यहाँ पर आपका <coughs> ऑडिट कंप्लीट होता है, आपका ये एफएम स्टार्ट हो गया मेरे ख्याल से, हाँ एफएम स्टार्ट हो गया। और यहाँ पर देखोगे अगर आप आपका जैसे ही, अ, मैनेजमेंट अकाउंटिंग कंप्लीट हो गया, जैसे कि ज-, जो कि ग्रुप 2 का कॉस्ट अकाउंटिंग आपका, तो यहाँ पर आपका स्टार्ट हो चुका है बिजनेस डेटा एनालिटिक्स। जो भी बच्चे ओल्ड सिलेबस वाले हैं उनके लिए सब्जेक्ट एप्लीकेबल नहीं है, तो आप इसको प्यार से डिलीट कर देंगे। फिर आपका 3 सब्जेक्ट एट अ टाइम चल रहा है। जैसे ही आप फाइनेंशियल अकाउंटिंग कंप्लीट होने पे आएगा नहीं, उसके पहले आपका ये कंप्लीट हो चुका है 40 डेज का, अम, एफ, ये एफ एम नहीं सॉरी 40 डेज का आपका बिजनेस डेटा एनालिटिक्स कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। दिस इज योर 40 डेज। तो यहाँ पर आपका next subject corporate accounting start होगा जो कि 60 दिन तक चलेगा। ओके, 60 डेज का मैंने इसका बजट दे के रखा है। फिर ओएमएसएम आपका स्टार्ट हो जाएगा जैसे यहाँ पर आपका ये वाला सब्जेक्ट कंप्लीट होगा। What is this subject? FM. FM complete हुआ, ओएमएसएम थ्योरी आ गया यहाँ पर फिर से, ठीक है। तो एक थ्योरी आपको किसी भी टाइम पे देखने को मिलेगा, बस बीच में कहीं पर 5 दिन ऐसे होंगे जब तीनों न्यूमेरिकल चल रहा होगा, वो आपको फील हो जाएगा कहीं पर बीच में देखना 5 दिन ऐसे थे जब मैं टाइम टेबल बना रहा था मैं देखा था जहां पर तीनों न्यूमेरिकल चल रहे होंगे, बाकी तो आपका हमेशा एक थ्योरी दो न्यूमेरिकल चल रहा होगा। फिर आपका ये स्टार्ट होगा आईडीटी के साथ में, और आईडीटी के साथ में आपका सिलेबस यहाँ पर पैकअप होगा। देखना ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल को मेरे बजट के अकॉर्डिंग। तो भैया मेरे को ये बताओ, मैं उन सिंसियर बच्चों में से हूँ जो फेस्टिवल फेस्टिवल मनाने में ध्यान नहीं रखता, मेरा फोकस सिर्फ ऑल इंडिया रैंक लाने पे, मेरे लिए फेस्टिवल मेरा एग्जाम ही है, मेरी पढ़ाई मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं ज्यादा ब्रेक्स वगैरह लेता नहीं, पार्टी वार्टी में विश्वास रखता नहीं, बर्थडे वर्थडे भूल जाता हूँ मैं अपना। तो अब बताओ कि मेरा सिलेबस कब तक कंप्लीट हो जाएगा अगर मैं एकदम सिंसियरली पढ़ रहा हूँ? तो गाइस मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि आप अगर एकदम सिंसियरली पढ़ रहे हो तो you are going to complete your syllabus by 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 31st of March 2023. By 31st of March 2023 you are going to finish your syllabus as per my uh, what we can say planning कि अगर आप ऐसे कर रहे हो, मैंने तो हर चीज अपर एंड में लेके रखी है। अगर मैं एकदम जेन्युइनली बोलूँ तो 200 से 220 दिन के रेंज में आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट होना चाहिए अगर आप डेली आठ घंटे का आउटपुट निकाल रहे हो तो। रिवीजन आपको कैसे करना है आपको समझ में आ गया होगा। जैसे मान लो कॉस्ट शीट वन इंट्रो और पार्लियामेंट्री स्ट्रक्चर आपने फर्स्ट डे ऑफ क्लास में पढ़ा, तो second day are going to revise the revise the same. तो आप यहाँ पर लिखोगे कॉस्ट शीट का मेरे को वन रिवाइज करना है, कॉमा मेरे को इंट्रोडक्शन ऑफ टैक्स रिवाइज करना है, कॉमा मेरे को पार्लियामेंट्री स्ट्रक्चर एक बार देखना है। क्या पार्लियामेंट्री स्ट्रक्चर एग्जाम में आता है? बिल्कुल भी नहीं आता है। तो आपको ये चीज ध्यान में रखनी है कि जब आप रिवीजन भी कर रहे हो कि दिमाग से करना। मान लो कॉस्ट शीट के अंदर कोई ऐसा टॉपिक पड़े हो जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ज्यादा टाइम कंज्यूम करेगा, एक घंटा, तो एक घंटा उसको दे दो। टैक्स में भी आपने कोई ऐसा टॉपिक पढ़ा है जो कि इंपॉर्टेंट है, एग्जाम ओरिएंटेड है, तो उसको एक घंटा दे दो। और लॉ में कोई ऐसा टॉपिक है जो कि सिर्फ ज्ञान के लिए टीचर ने बताया है बट इंपॉर्टेंट नहीं, उसको छोड़ दो। तो ऐसी चीजों को आपको रिवाइज नहीं करना है जो एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है, वो तो आपको टीचर बता ही देंगे कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से this is irrelevant, you can simply skip the topic, हमने आपको सिर्फ ज्ञान के लिए बताया था। तो वो चीज आप कर सकते हो। तो ऐसे आपको लिखते जाना है ताकि आपको ध्यान में रहे। जैसे आपका रिविजन हो गया, आप इस वाले टॉपिक को हाईलाइट कर दो, हाँ रिविजन डन, ओके। तो इस तरीके से आपको Excel sheet एक मेंटेन करनी है अपनी पढ़ाई के लिए। If you are going to do this, अगर आप ओल्ड सिलेबस या न्यू सिलेबस किसी भी जून 2023 में एग्जाम दे रहे हो, you are simply going to get an all India rank. क्या भैया ऑल इंडिया रैंक लाना बहुत टफ काम है, सब लोग बोलते हैं ऑल इंडिया रैंक जो है वो सिर्फ स्पेशल बच्चों का आता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरा ऐसा मानना है कि कंसिस्टेंसी रखते हो, तीन चार बार रिवीजन करते हो, पूरा <coughs> स्टडी मटेरियल सॉल्व करते हो, RTP MTP previous year question paper solve करते हो, तो no one can stop you to score an all India rank, no one, ठीक है। इसीलिए <clears throat> अपनी अप्रोच ही आपको इस तरीके से रहनी चाहिए। जब भी आप किसी टीचर से क्लास परचेज कर रहे हो, आपको ये चीज चेक कर लेनी है कि वो teacher study material by default cover करे, स्टडी मटेरियल खोल के सामने दिखाए। अगर वो टीचर स्टडी मटेरियल नहीं दिखा रहे, सामने खोल के स्टडी मटेरियल इंस्टीट्यूट का नहीं दिखा रहे हैं, तो इससे सिंपल बेंचमार्क रिजेक्ट कर दो। <coughs> सुन रहे हो मेरी बात? सिंपल बेंचमार्क रिजेक्ट क्यों? क्योंकि स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन कराना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। स्टडी मटेरियल के क्वेश्चन एग्जाम में उठा के आते हैं। उसके अलावा पी वाई क्यूज, ये दो चीज तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आरटीपी एमटीपी फिर भी थोड़ा सा अगर हम लोग साइड में रख दें, P Y Q study material is very very important, you need to do it, ठीक है। यस, तो इस प्रकार से आपको चीजें करनी है। समझ में आ गई होगी बातें। और कोई भी दिक्कत होगी या कोई भी समस्या आप लोगों को आ रही होगी, कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो डेफिनेटली, ठीक है। वीडियोस बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, हम बना के आपके डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हैं। आपका न्यू सिलेबस का स्टडी मटेरियल धीरे धीरे इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर आना चालू हो गया है। मैं एक्सपेक्ट कर रही कि आप सिंसियर होके सिंसियर होके अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करोगे। लास्ट में जो बच्चे इंटरेस्टेड नहीं है सुनने के बारे में वो जा सकते हैं कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कॉस्ट अकाउंटिंग फाइनेंशियल अकाउंटिंग की मेरी जो लाइव बैच है फॉर 2022 सिलेबस वो हो चुकी है स्टार्ट, ठीक है, वो हो चुकी है स्टार्ट। तो यहां पर <coughs> डिस्प्ले मेरे से दूर है बहुत ज्यादा, तो मेरे को एकदम आंखें गड़ा के देखना पड़ता है। Live class for 2022 syllabus जो है वो हो चुकी है start for cost accounting and financial accounting और ग्रुप 1, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हो डेफिनेटली। लाइव क्लास के बेनिफिट्स बहुत सारे बेटा, कंसिस्टेंसी आपकी बन जाती है, ठीक है, आपकी कंसिस्टेंसी यहाँ पर बिल्ड हो जाती है बहुत ज्यादा। आप लोगों को तुरंत तुरंत ही तुरंत डाउट सपोर्ट मिल जाता है, जहां पर बाकी बच्चों को रिकॉर्डेड वालों को मैसेज करना पड़ता है, यहाँ पर लाइव क्लास में आप इमीडिएटली अपने डाउट्स वगैरह पूछ सकते हो, ठीक है, तो वो अच्छा होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो डिसिप्लिन मेंटेन होता है, पढ़ने का जो डिसिप्लिन मेंटेन होता है, वो सबसे बेस्ट पार्ट होती है। टीचर से इंटरेक्शन होता है वन टू वन, आपको मौका मिलता है, अपॉर्चुनिटी मिलती है क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व करने का, जिससे आपको अलग ही फीलिंग आती है। तो लाइव क्लास के अपने अलग मजे, अपने अलग वो है बेनिफिट्स हैं, ठीक है, तो वो सब चीजें आप यहाँ पर उठा सकते हो बेनिफिट। इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके लाइव क्लास के डिटेल्स वगैरह ले सकते हो if you wanted to join. Live class का टाइमिंग है 9 बजे से 11 बजे तक, जैसे मैंने जैसा कि मैंने आपको बता दिया रात के टाइम पे, ठीक है। <laughs> तो ये आप लोगों की सारी डिटेल्स थी। अब आप लोगों को यहाँ पर कोई भी डाउट है, कोई भी समस्या है, तो आप डेफिनेटली मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं थ्रू कमेंट सेक्शन। तो मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ और उसके बाद मैं आप लोगों को जो भी आप लोगों के डाउट्स वगैरह हैं, जो भी आपकी समस्या वगैरह है, वो कमेंट सेक्शन में अगर क्लियर हो पा रही है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं क्लियर हो पा रही तो वीडियो बना के definitely I will sort it out. बाकी मेरे को लगता है पर कोई डाउट, कोई समस्या आई होगी, ये टाइम टेबल अगर फॉलो कर रहे हो, you will definitely ace in your June 2023 attempt. एक और बच्चे डाउट पूछ रहे थे कि क्या दिसंबर अटेम्प्ट में न्यू सिलेबस एप्लीकेबल है? बिल्कुल भी नहीं। वेबसाइट में जो न्यू स्टडी मटेरियल आया वो जून 2023 के न्यू सिलेबस वाले बच्चों का एप्लीकेबल है, ओल्ड वालों को भी नहीं। ओल्ड वालों को ओल्ड स्टडी मटेरियल ही एप्लीकेबल है, ओल्ड वाले बच्चों को ओल्ड स्टडी मटेरियल एप्लीकेबल। तो न्यू स्टडी मटेरियल आया that is for new syllabus student और it is going to be applicable from June 23। Okay बच्चा party, that is all for this video. God bless you, take care, bye bye. Video को लाइक करते हुए जाना, चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाना ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। Bye bye.